हेलो एवरीवन, तो लास्ट वीडियो में मैंने आपसे बात की थी CGPDTM के सिलेबस के बारे में, उसके एज क्राइटेरिया के बारे में, उसके नोटिफिकेशन के बारे में। आज के इस एग्ज़ाम में मैं इसके प्रीलिम्स एग्ज़ाम्स का जो पेपर वन है उसके सिलेबस के बारे में डिटेल में बात करूँगी। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर हम CGPDTM के सिलेबस के बारे में बात करते हैं तो वहाँ पर टोटल आपके 150 मार्क्स के पेपर होगा और जिसको आपको टू आवर्स में कंप्लीट करना होगा। टू आवर्स का मतलब है 120 मिनट्स आपके पास होंगे और आपको 120 मिनट में total number of questions 150 questions को सॉल्व करने होंगे। हर एक क्वेश्चंस वन मार्क्स का होगा तो टोटल 150 मार्क्स में से आपका कट ऑफ डिसाइड होगा। अगर 120 मिनट्स में 150 क्वेश्चंस करने हैं तो इसका मतलब है कि एक क्वेश्चंस के लिए आपको लेस देन वन मिनट मिलेगा। इसका मतलब है कि जो क्वेश्चंस होंगे उसका लेवल बहुत हाईफाई नहीं होगा, लेवल बहुत एवरेज होगा, लेकिन आपके पास जो सिलेबस है वो आपको पूरा कंप्लीट करना है। अगर हम जनरल इंग्लिश की बात करते हैं तो वो आपका 15 मार्क्स का पूछा जाएगा, जिसमें आपके एंटोनिम्स, सिनोनिम्स, सेंटेंस करेक्शन और फिलिंग the blanks इस टाइप की चीज़ें कवर होंगी। Verbal and non verbal reasoning की बात करते हैं तो इसमें वेन डायग्राम और जितने आपकी रीजनिंग के क्वेश्चंस होते हैं बेसिकली और ब्लड रिलेशन और ये भी जो आपकी जो एज गैप की सब सारी चीज़ें होते हैं जो वर्बल और नॉन वर्बल रीजनिंग में आपके आते हैं, जो नॉर्मली हर एक एग्जाम में पूछा जाता है। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड की बात करते हैं तो यहाँ पे प्रॉफिट लॉस और आपका बाकी जितनी सारी चीज़ें हैं वो सारी कवर हो जाती हैं, आपके मैट्रिक्स वगैरह के फॉर्म में प्रोबेबिलिटी वगैरह आ जाएगी। थर्टी मार्क्स का आपका एप्टीट्यूड होगा। तो यहाँ पर आपके पास स्कोर करने का सबसे अच्छा ऑप्शन रहेगा, क्योंकि एप्टीट्यूड का लेवल बहुत हाई नहीं रहेगा, न्यूमेरिकल छोटे-छोटे से होंगे जो आपको with in a minute solve करके ख़त्म करने होंगे। और आता है general knowledge and current affair thirty marks का। तो यहाँ पर सिलेबस थोड़ा सा वास्ट हो सकता है, दो ये प्रेफरेंस रहती है कि ऐसे एग्जाम्स में थ्री टू फोर मंथ के करंट अफेयर्स को बहुत अच्छे से करके जाइए। नेक्स्ट आता है आपका General Science का। तो वो General Science का जो सिलेबस है इसमें basically basic physics, chemistry and bio आपको आनी चाहिए। इसमें मैं आगे वाले स्लाइड में इसके बारे में डिटेल बात करूंगी। और लास्ट जो आपका 15 मार्क्स का सिलेबस है वो आपका है आईबी लेजिस्लेशन विपो एंड रिलेटेड ट्रीटीज़ का। तो इसके बारे में भी अलग से एक वीडियो बनाना पड़ेगा क्योंकि ये टॉपिक आपको यहाँ पर कहीं भी मिलेगा नहीं। तो जो सबसे ज़्यादा स्कोरिंग है, जैसे इंग्लिश की बात की जाए तो इंग्लिश में कभी कभार ऐसा होता है कि एंटोनिम्स, सिनोनिम्स या ऐसी चीज़ें फंस जाती हैं जो आपने नहीं पढ़ी हो, जो आपके प्रैक्टिस में ना हो। तो सबसे ज़्यादा जो स्कोरिंग मार्क्स होगा वो आपके लिए होगा रीजनिंग का पार्ट होगा, जिसमें से आप 25 अराउंड यहाँ पर स्कोर कर सकते हैं। एप्टीट्यूड में भी 22, 25 आराम से आप स्कोर कर सकते हैं। उसके बाद आता है General Science. General Science का जो मैं आपको टोटल 10 टू 15 वीडियोस दूंगी, उसको अगर आपने कवर कर लिया तो यहाँ पर श्योरिटी है आपके 25 मार्क्स की। इसकी मैं गारंटी ले रही हूँ। मेरे प्लेलिस्ट में आपको सारी वीडियो मिल जाएंगी General Science की, जिसको मैं कवर कर रही हूँ। अब हम General Science में बात करते हैं तो बेसिक्स physics, physics chemistry और बेसिक बायोलॉजी आता है।
बेसिक फिजिक्स में आपका क्या क्या टॉपिक आ जाएगा, force, pressure, work, energy and power, जिसमें बेस क्वेश्चन आते हैं, जैसे पावर का फॉर्मूला है आपका, प्रेशर का फॉर्मूला है, फोर्स अपॉन एरिया। किसी भी ऑब्जेक्ट पे अगर आप वर्क कर रहे हैं तो वर्क डन कितना होगा, किस डायरेक्शन में फोर्स लगा रहे हैं, एनर्जी का रिलेशन क्या है पावर से। तो ये सारे एकदम बेसिक न्यूमेरिकल जिसमें आपको दोनों चीज़ों की वैल्यू दी रहेगी और एक थर्ड अननोन क्वांटिटी को आपको निकालना होगा। उसके बाद से आता है ग्रेविटी, हीट। हीट में भी आपका बेसिकली किस तरीके से क्यू का फॉर्मूला रिलेटेड है, जूल, उसकी आपकी यूनिट पूछी जा सकती है। इलेक्ट्रिसिटी में जो इलेक्ट्रॉनिक्स के स्टूडेंट होंगे वो समझ ही जाएंगे, जैसे एक बैटरी के साथ आपको वोल्ट निकालना है, करंट दे दी गई है, इस टाइप से। यूनिट, एसआई यूनिट जो होती है बेसिकली, जैसे वोल्ट आपकी स्पीड की मीटर पर सेकेंड है तो आपको एसआई यूनिट कन्वर्जन भी आ जाता है कि इसको आप किलोमीटर पर आवर्स में कन्वर्ट करके दिखाइए। लाइट के क्वेश्चंस बन जाते हैं, रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन के क्वेश्चंस बन जाते हैं, और बेसिकली इसमें भी बहुत सारे टाइप्स आ जाते हैं जो मैं आपको रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वगैरह निकालने के लिए जो विबग्योर वगैरह है, बेसिक जो सिक्स सेवन एट्थ की आपकी साइंस है वो कवर होती है। मेरा मैं अपने प्लेलिस्ट में कवर करूँगी, तो इसको प्लीज़ आप आगे ध्यान से देखिएगा। नेक्स्ट आता है आपका केमिस्ट्री में, जिसमें एटम के बारे में, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, उसके कॉन्फ़िगरेशन जो one S two, two S two होता है, बेसिक वो पूछे जा सकते हैं। मेटल और नॉन मेटल के बारे में पूछा जाता है, बेसिकली इनकी प्रॉपर्टी पूछी जाती है, कंडक्टिविटी कहाँ ज़्यादा है, थर्मल कंडक्टिविटी कहाँ कम है, इस टाइप से चीज़ें हैं। एसिड बेस सॉल्ट में आपको बेसिकली इसके पीएच लेवल के बारे में पूछा जा जाता है कि कौन सा आ, आपका एटम होगा जो बेस में आएगा, कौन सा ऐसा एटम है जो आपका इस एसिड में आएगा। फिर केमिकल फार्मूला पूछ लिया जाएगा, जैसे एन ए ओ एच क्या है आपका, सिंदूर का फार्मूला क्या है। बहुत ही इजी है, मतलब यहाँ General Science से आपको हार्डली अगर आपने मेरे ये ट्वेंटी जो आपके फिफ्टीन टू ट्वेंटी वीडियोज़ होंगे जिसमें मैं पूरे टॉपिक कवर करूँगी, हार्डली टेन मिनट्स का एक वीडियो होगा, उसमें मैंने सारे टॉपिक कवर करूंगी, तो आपका यहाँ से ट्वेंटी फाइव मार्क्स कंफर्म हो जाएगा। इस चीज़ की मैं आपसे गारंटी ले रही हूँ। फिजिकल एंड केमिकल चेंजेस के बारे में पूछा जाता है, गैस की प्रॉपर्टी के बारे में, सॉलिड गैस वगैरह जो है इसकी बेसिक प्रॉपर्टी के बारे में पूछा जाएगा। नेक्स्ट मैं आपसे बात करती हूँ बायोलॉजी के बारे में, तो यहाँ पर एनिमल और उसके डिफरेंट जैसे इस उसके बारे में स्पीसीज के बारे में पूछा जाता है। प्लांट से क्वेश्चन आ जाएगा, हर्बीवोरस और आपका कार्निवोरस और जो इसका आपका फूड चेन वगैरह जो बनता है उसका क्वेश्चन आ जाएगा। न्यूट्रिएंट है, विटामिन ए किस में पाया जाता है, बी सी, ये आपका किस प्लांट में ज़्यादा है, खाने में लाइक कैरेट में क्या ज़्यादा है, विटामिन ए ज़्यादा है, विटामिन बी ज़्यादा है, इस टाइप से क्वेश्चन आ जाते हैं। डाइजेशन के बारे में क्वेश्चन आ जाएगा, जैसे जो आप पढ़ते हो अपनी ह्यूमन बॉडी के बारे में पढ़ते हो, कोई आपके डाइजेस्टिव जैसे बाइल जूस हो गया या इस टाइप से जो चीज़ें, पेनक्रियाज हैं, स्टमक का जो भी है आपका लीवर, इन सारी चीज़ों से रिलेटेड क्वेश्चन आ जाता है। आपका इंटेस्टाइन है, स्मॉल इंटेस्टाइन, लार्ज इंटेस्टाइन, कौन सा बड़ा होता है, किस किस इंटेस्टाइन में कौन सी आपकी आ, मतलब फ़ैट या डिज़ोल्व होता है, तो इसको भी मैं वीडियो में जल्दी ही कवर कर दूंगी। डिसीज़ के बारे में बात करते हैं तो आपका जो यहाँ पर क्वेश्चन आ जाता है, बेरी बेरी किसकी वजह से होता है, किस विटामिन की कमी से कौन सा डिसीज़ होता है, विटामिन्स और मिनरल्स के बारे में यहाँ पर क्वेश्चंस आपके बनते हैं। तो वैसे देखा जाए तो General Science बहुत ज़्यादा है, लेकिन मैंने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर देखे हैं तो वहाँ से आपके सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चन पूछे गए हैं वो इन्हीं सारे टॉपिक से पूछे गए हैं। तो चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना, सो that कि आपको आगे आने वाले इन सब जो टॉपिक हैं इससे रिलेटेड आपको वीडियो एक जगह पर, एक ही चैनल पर, एक प्लेलिस्ट के अंदर मिल सके। Thank you so much.